Bata नगर, Bata चौक, ये सारे नाम सुनकर आप सबको ऐसा लगेगा कि Bata एक इंडियन ब्रांड है, पर आप सबको सुनकर ये हैरानी होगी कि Bata एक फॉरेन मल्टीनेशनल ब्रांड है। हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Meena Verma और इस वीडियो में हम Bata की केस स्टडी डिस्कस कर रहे हैं। Bata कंपनी का फाउंडेशन 24 अगस्त अठारह में Tomáš Baťa ने Lausanne, Switzerland में किया था। उन दिनों वो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज से जूझ रहे थे। उनके पास footwear बनाने के लिए जो leather as a raw material use होता है, उसको परचेज करने के लिए पैसे नहीं थे, तो इसीलिए उन्होंने कैनवस को परचेज किया और कैनवस को यूज करके शूज बनाने, footwear बनाने उन्होंने शुरू कर दिए। और उन्होंने सोचा भी नहीं था कि ये मार्केट में इतनी जल्दी इतने फेमस हो जाएंगे। अब धीरे-धीरे जैसे-जैसे समय बीतता गया, Tomáš Baťa अपने प्रोडक्शन के प्रोसेस को मॉडर्नाइज करना चाहते थे। 1904 में अमेरिकन जो मास प्रोडक्शन कर रहे थे, उनसे उन्होंने मास प्रोडक्शन करना सीखा और Bata कंपनी पूरे यूरोप में पहली ऐसी कंपनी बन गई जो मास प्रोडक्शन कर रही थी। Bata कंपनी के शूज अपनी सिंप्लिसिटी, अपने लाइट वेट, अपने स्टाइल और अपने अफोर्डेबल प्राइस के लिए जाने जाने लगे। Bata एक्सीलेंट क्वालिटी के शूज अफोर्डेबल प्राइस में सेल करने लगा था और ये बहुत सफल हुआ। इसकी सफलता के बाद कंपनी की ग्रोथ धीरे-धीरे बढ़ने लगी। 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान मिलिट्री के ऑर्डर की वजह से कंपनी की सेल काफी बढ़ गई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद ग्लोबल इकोनॉमिक स्लम्प आया, जिसकी वजह से मार्केट में प्रोडक्ट की डिमांड काफी गिर गई। कई सारी कंपनियों ने अपने प्रोडक्शन में कटौती करनी शुरू कर दी और कई सारे लोग बेरोजगार हो गए। इस दौरान Tomáš Baťa ने इस क्राइसिस को बहुत ही क्लेवरली रिस्पॉन्ड किया। उन्होंने अपने सारे प्रोडक्ट के सेलिंग प्राइस को आधा कर दिया और उन्होंने अपने एम्प्लॉयज को अग्री किया कि उनकी सैलरी को 40% रिड्यूस कर दिया जाए, पर बदले में उन्होंने अपने एम्प्लॉयज को फूड, क्लोथिंग और अदर फैसिलिटीज प्रोवाइड करनी शुरू कर दी। इसके अलावा Tomáš Baťa ने अपनी एम्प्लॉयज को कंपनी के प्रॉफिट में हिस्सा देना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से अगर कंपनी का प्रॉफिट बढ़ेगा तो एम्प्लॉयज का शेयर भी बढ़ेगा, जिसकी वजह से ये सारे एम्प्लॉयज कंपनी की सक्सेस में पार्टिसिपेट करने लग गए। Bata ने ये जो प्राइस ड्रॉप किए थे, ये जो अपने सेलिंग प्राइस को आधा कर दिया था, कस्टमर ने इसको ड्रामेटिक तरीके से रिस्पॉन्ड किया। जहां एक तरफ सारे बिजनेसमैन अपने बिजनेस को बंद करने के लिए मजबूर हो गए थे, वहीं Bata की सेल मार्केट में, बा-, Bata की डिमांड मार्केट में बहुत ही तेजी से बढ़ती जा रही थी।
Bata ने एक और स्ट्रेटजी बनाई। Bata ने ये जो फाइनल प्रोडक्ट ये सेल कर रहा था, इसके सेलिंग प्राइस को कम करने के लिए जो इनपुट यूज हो रहे थे उसके भी कॉस्ट को कम करने की स्ट्रेटजी बनाई। अब क्योंकि Bata के footwear के सेलिंग प्राइस ड्रॉप हो चुके थे, इसीलिए Bata इसमें यूज होने वाले जो इनपुट थे उसकी भी कॉस्ट को कम करने में लग गई। इसके लिए उन्होंने बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटजी बनाई। उन्होंने एक टाउन बनाया जहां पर सारे रिसोर्सेज को इन हाउस ही प्रोड्यूस किया जाने लगा, ताकि सबकी कॉस्ट कम से कम की जा सके। किसी भी फाइनल प्रोडक्ट के अंदर सबसे ज्यादा या तो रॉ मटेरियल यूज होता है या तो लेबर यूज होता है, और इसीलिए उन्होंने जितने भी रॉ मटेरियल footwear को बनाने के लिए यूज होते हैं वो सारे रॉ मटेरियल इन हाउस ही प्रोड्यूस करने शुरू कर दिए। उसके अलावा उन्होंने लेबर के लिए हाउसिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड की, जिसमें लेबर अपनी फैमिली के साथ वहाँ रह सकते थे। उसके अलावा उनके बच्चों के लिए उन्होंने स्कूलिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड की, हॉस्पिटल प्रोवाइड किए, पार्क प्रोवाइड किए और अदर फैसिलिटीज़ जो लेबर और उनकी फैमिलीज़ के लिए चाहिए थी वो सारी फैसिलिटीज़ उन्होंने उसी टाउन में प्रोवाइड करनी शुरू कर दी। और ना सिर्फ इतना ही, उन्होंने फूड की रिक्वायरमेंट, यहाँ तक कि जो एनर्जी रिसोर्स जो यूज़ हो रहा है फैक्ट्रीज के अंदर, उसको भी इन हाउस प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। तो फूड प्रोड्यूस करने के लिए उन्होंने इन हाउस फार्मिंग फैसिलिटीज शुरू कर दी और एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए उन्होंने in house power plant establish कर दिया उसी टाउन के अंदर। तो इस तरह कंपनी अपने प्रोडक्ट की कॉस्ट को कंट्रोल और रिड्यूस करने में लग गई, जिसकी मदद से कंपनी अपने फाइनल प्रोडक्ट को भी कम सेलिंग प्राइस में सेल कर पा रही थी। अब मार्केट में मास पेनिट्रेशन करने के लिए Bata ने एक और कमाल की प्राइसिंग स्ट्रेटजी अडॉप्ट की। ये साइकोलॉजिकल प्राइसिंग स्ट्रेटजी थी जिसमें Bata अपने किसी भी प्रोडक्ट को उसके नियरेस्ट नाइन नंबर में करके सेल करता था। जैसे कि जैसे कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस टेन डॉलर है तो वो उसको nine point nine nine dollar करके सेल करता था, जिससे उस प्रोडक्ट के प्राइस अट्रैक्टिव लगते थे और कस्टमर को इजीली अट्रैक्ट करके वो प्रोडक्ट सेल किया जा सकता था। एग्जैक्टली ये प्राइसिंग स्ट्रेटेजी कहाँ से आई ये किसी को नहीं पता, पर इसका फायदा Bata को बहुत हुआ और Bata आज भी इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करता है। जब Tomáš Baťa छियानवे साल के थे, एक प्लेन क्रैश में उनकी डेथ हो गई, जिसके बाद उनके बेटे और उनके ब्रदर ने उनके बिजनेस को संभाल लिया।
Bata ना सिर्फ बिजनेस कर रही थी, बल्कि वो लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड को भी इम्प्रूव करना चाहती थी। वो लोगों को वैल्यू फॉर मनी देना चाहती थी। और इसी फिलॉसफी को अडॉप्ट करते हुए जैन एंटोनी Bata, जो कंपनी के सक्सेसर थे, वो कंपनी को वर्ल्ड वाइड स्प्रेड करना चाहते थे। और Bata कंपनी बहुत ही जल्दी Europe, North America, Asia, North Africa जैसे कॉन्टिनेंट में तेजी से फैलने लग गई। आज Bata पूरी दुनिया की volume wise leading shoemaker brand है। पूरी दुनिया में ये 70 से भी ज़्यादा देशों में ये ब्रांड स्प्रेड हो गया है और 18 से भी ज़्यादा देशों में इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं। Bata का ये एस्टिमेशन है कि ये एक दिन में एक मिलियन से भी ज़्यादा कस्टमर को सर्व कर रही है। ये कंपनी इकोनॉमी ऑफ स्केल पर वर्क कर रही है, जिसकी वजह से इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत कम हो जाता है। 1931 में Bata ने पहली बार इंडिया में बिजनेस स्टार्ट करना शुरू किया। इस जगह को Bata नगर नाम से जाना जाता है। Bata ने धीरे-धीरे इंडिया की मेजर सिटीज़ में और मेट्रो सिटीज़ की प्राइम लोकेशन पे Bata के रिटेल स्टोर्स खोलने शुरू कर दिए थे। उन दिनों Bata इतना फेमस हो गया था कि लोग Bata को एज अ लैंडमार्क यूज करने लग गए थे। पूरे देश में Bata के 5000 से भी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर थे और लोग अपनी पूरी फैमिली की रिक्वायरमेंट Bata से ही पूरी करते थे। इंडियन footwear इंडस्ट्री चाइना के बाद वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट footwear इंडस्ट्री है। इसकी मार्केट का वन थर्ड ऑर्गेनाइज सेक्टर ने कवर किया है और इसकी मार्केट का टू थर्ड अनऑर्गेनाइज सेक्टर ने कवर किया है। पूरी इंडिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जो Bata का नाम ना जानता होगा। हम में से बहुत सारे लोग Bata के शूज, Bata के कैनवस शूज, Bata की वो वाइट सोल और ब्लू स्ट्रैप वाली हवाई चप्पल पहनकर बड़े हुए हैं। 1980 में लोग सिर्फ एक ही footwear का नाम जानते थे, वो था Bata. 1980-90 के दशक में Bata ने पूरे इंडिया में Monopoly क्रिएट कर दी थी। पूरे इंडिया में Bata ने अपना जाल सा बिछा दिया था। इसके 1200 से भी ज्यादा रिटेल स्टोर खुल गए थे, जो किसी भी कॉम्पिटिटर के लिए कॉपी करना आसान नहीं था और जिसकी वजह से Bata को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलने लगा था। अब बात करते हैं Bata ने इंडिया में अपनी ब्रांड वैल्यू कैसे बनाई। इसके लिए पहले मैं आपको एक लाइन बताती हूँ, build a relationship and that relationship will help you to grow your business. Bata भी इसी फिलॉसफी पर वर्क कर रहा था। Bata अपने कस्टमर के साथ, अपने एम्प्लॉयज के साथ अच्छे रिलेशनशिप बनाने पर विश्वास करता था। ये प्रॉफिट कमाने पर नहीं बल्कि लोगों को सर्व करने पर विश्वास करता था, जिसकी वजह से Bata की लोगों के माइंड में एक अलग ही इमेज बन गई थी।
उन दिनों footwear का मतलब Bata होता था, मतलब Bata footwear का सिनोनिमस बन चुका था। उन दिनों लोगों की नेट डिस्पोजेबल इनकम काफ़ी कम होती थी और लोग इतने फैशनेबल भी नहीं होते थे, जिसकी वजह से Bata लोअर और मिडिल क्लास ग्रुप को फोकस कर रही थी। Bata अपनी रिलायबिलिटी और क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए जानी जाती थी। Bata उन दिनों फैशनेबल प्रोडक्ट सेल नहीं कर रही थी और ना ही Bata एडवर्टीजमेंट पर बिलीव करती थी। Bata अपने अधिकतर प्रोडक्ट जो उन्होंने प्रोड्यूस किए थे वो अपने खुद के रिटेल स्टोर से ही सेल करती थी और बाकी प्रोडक्ट या तो होलसेल कस्टमर के थ्रू या फिर किसी और तरीके से सेल करती थी। Bata अधिकतर अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन पर ही फोकस कर रही थी। Bata की सेल इंडिया में धीरे-धीरे इतनी बढ़ गई थी कि Bata ने धीरे-धीरे अपने प्रोडक्शन प्रोसेस को आउटसोर्स करना शुरू कर दिया। पर इसके बाद Bata के प्रोडक्ट की क्वालिटी धीरे-धीरे गिरने लग गई। कंपनी के लॉयल कस्टमर धीरे-धीरे दूसरे प्रोडक्ट और दूसरे ब्रांड की तरफ शिफ्ट होने लग गए। इसके अलावा धीरे-धीरे इंडिया में लोगों की नेट डिस्पोजेबल इनकम बढ़ने लगी और लोग फैशनेबल भी होने लगे, लोग फैशन पर भी फोकस करने लग गए। पर Bata ने इसको रिस्पॉन्ड नहीं किया और Bata अभी भी लोअर क्लास और मिडिल क्लास पर फोकस कर रही थी, जिसका फायदा चाइनीज और दूसरे अनऑर्गेनाइज सेक्टर और दूसरे कॉम्पिटिटर को मिलने लगा। और इसी दौरान दूसरी कंपनियों ने धीरे-धीरे footwear के मार्केट शेयर को कैप्चर करना शुरू कर दिया। और क्योंकि Bata ने सही समय पर रिस्पॉन्ड नहीं किया, इसीलिए Bata का शेयर धीरे-धीरे कम होता गया। 2000 तक पहुंचते-पहुंचते कंपनी को काफी नुकसान हो चुका था। अनऑर्गेनाइज सेक्टर से पैरागॉन, रिलैक्सो, खादिम और श्री लेदर जैसे ब्रांड कंपनी के लिए गजब का कंपटीशन क्रिएट कर रही थी। इसके अलावा फॉरेन मल्टीनेशनल कंपनीज भी धीरे-धीरे इंडियन मार्केट को कैप्चर करने में लग गई थी। अब Bata फिर से अपना मार्केट शेयर और अपनी रेपुटेशन रीगेन करना चाहती थी, जो Bata कंपनी के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था। Bata कंपनी अपने कस्टमर का Bata ब्रांड की तरफ नजरिया बदलना चाहती थी, बजाय इसके कि कंपनी को पता था कि अब बहुत देर हो चुकी है और इसमें बहुत टाइम लगना है। पर इसको करने के लिए कंपनी ने बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग किया। कंपनी ने अपने प्रोडक्ट लाइन और अपने बिजनेस स्ट्रैटेजीज को चेंज करने की कोशिश शुरू कर दी, पर फिर भी Bata आज मार्केट में सरवाइव करने के लिए भी जूझ रहा है।
अब बात करते हैं Bata के लिए रिकवरी स्ट्रेटजी की। अब क्योंकि इंडिया में लोगों की नेट डिस्पोजेबल इनकम बढ़ चुकी है, इसीलिए Bata को अपर मिडिल क्लास और रिच क्लास को भी फोकस करना चाहिए, बजाय इसके कि Bata कंपनी भी अब अपर सेगमेंट में एंटर हो चुकी है, पर लोगों के माइंड में ये कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है क्योंकि Bata कंपनी लोअर और लोअर मिडिल क्लास के लिए जानी जाती थी। इसको क्लियर करने के लिए Bata कंपनी को एक्सेलेंट मार्केटिंग स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी चाहिए। इसके अलावा इंडिया में अब लोग फैशन कॉन्शियस हो गए हैं, तो Bata कंपनी को इस सेगमेंट पे भी टारगेट करना चाहिए। अब बात करते हैं चैलेंजेस की। Bata कंपनी के लिए चाइनीज footwear, अनऑर्गेनाइज सेक्टर और इंटरनेशनल ब्रांड, ये सब गजब का कंपटीशन दे रहे हैं, जिनसे डील करने के लिए Bata कंपनी को स्ट्रेटजीज बनानी चाहिए। इसके अलावा Bata कंपनी दशकों तक लोअर और लोअर मिडिल क्लास के लोगों के लिए प्रोडक्ट बना रही थी, तो कस्टमर के माइंड में भी ऐसी ही इमेज बन गई है। तो इस इमेज को चेंज करने के लिए, जो कस्टमर है उसका ब्रांड की तरफ परसेप्शन चेंज करने के लिए भी कंपनी को बिजनेस स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। तो इस केस स्टडी में हमने सीखा कि जैसे जैसे इन्वायरमेंट चेंज होता है, जैसे जैसे एक्सटर्नल और इंटरनल इन्वायरमेंट चेंज होता है, कंपनी को अकॉर्डिंगली ही रिस्पॉन्ड करना चाहिए और स्ट्रैटेजीज बनानी चाहिए, जो Bata ने नहीं किया और इसीलिए Bata आज मार्केट में सरवाइव करने के लिए भी जूझ रही है। Thank you so much.